दोस्तों, अगर आपको पेटीएम के अंदर मिनी केवाईसी करनी है तो सबसे पहले प्रूफ के तौर पर आप देखो कि मेरी यहाँ पर पेटीएम की मिनी केवाईसी कंप्लीट हो चुकी है। जी हाँ, पेटीएम की मिनी केवाईसी मैंने कंप्लीट कर ली है। कॉन्ग्रेचुलेशन का मैसेज मुझे आ चुका है। अब मैं मिनी केवाईसी करने के बाद इसे फुल केवाईसी में भी अपग्रेड कर सकता हूँ, यानी कि पेटीएम का एक अकाउंट ओपन कर सकता हूँ, वॉलेट को यूज़ कर सकता हूँ और पेटीएम से रिलेटेड जितनी भी सर्विसेज हैं वो मैं यहाँ पर यूज़ कर सकता हूँ। अब ये आपको पेटीएम की मिनी केवाईसी किस तरीके से करनी है, पेटीएम की मिनी केवाईसी मैंने किस तरीके से की है, चलिए मैं आपको बता देता हूँ। पेटीएम की मिनी केवाईसी करने के बाद सभी यूज़र पेटीएम की फुल केवाईसी कर सकते हैं, क्योंकि पेटीएम के अंदर सेविंग अकाउंट या पेटीएम का पेमेंट बैंक अकाउंट जो ओपन होता है वो मिनी केवाईसी होने के बाद ही ओपन होता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं बेनिफिट के तौर पर मिनी केवाईसी हो जाने के बाद आप यहाँ पर ये सभी सर्विसेज का फ़ायदा ले सकते हैं। लेकिन आपको मिनी केवाईसी करनी सबसे पहले कंपलसरी होती है। आपको मिनी केवाईसी किस तरीके से करनी है चलिए मैं आपको उसका प्रोसेस बताता हूँ। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पर आ जाना है, पेटीएम का लेटेस्ट वर्जन अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है। पुराना वर्जन अनइंस्टॉल कर दीजिएगा, लेटेस्ट वर्जन में पेटीएम ऐप को इंस्टॉल कर लीजिएगा। पुराना इंस्टॉल करने के बाद जब आप इसे अपडेट कर लेंगे, अपडेट हो जाने के बाद बिल्कुल नए सिरे से एक पेटीएम का एक अकाउंट बनाना होगा, जिसके लिए आप यहाँ पर इसे ओपन करके यहाँ पर मोबाइल नंबर डालेंगे, टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट कर लेंगे, प्रोसीड सिक्योरिटी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब आपके सामने आपका अकाउंट बनके तैयार हो चुका है। अब आपको इसकी मिनी केवाईसी करने के लिए पेटीएम के अंदर बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, जैसे कि यहाँ पर वॉलेट का ऑप्शन भी आपके सामने आ रहा है, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप इस वाले ऑप्शन से नहीं करना। आपको यहाँ पर डायरेक्ट सर्च बार का ऑप्शन ऊपर कॉर्नर में दिख रहा होगा, वहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर सर्च कीजिएगा Paytm kyc. जी हाँ, पेटीएम लिखिएगा, उसके बाद डायरेक्ट आगे लिख दीजिएगा केवाईसी। जैसे ही आप केवाईसी लिखेंगे तो आपके सामने यहाँ पर दो ऑप्शन आएंगे। अब इन दोनों ऑप्शन से आपको यहाँ पर फ़ायदा उठाना है। ये आपके ऑप्शन आपको सबसे पहले तो आप यहाँ पर स्टेटस के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप स्टेटस के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर रीडायरेक्ट किया जाएगा Paytm kyc पेज पर। जैसा कि मेरा यहाँ पर केवाईसी हुई हुई है तो मुझे डायरेक्ट ही कॉन्ग्रेचुलेशन का मैसेज दिखा रहा है, लेकिन आपको यहाँ पर केवाईसी पेज पर लैंड कराया जाएगा, जहाँ पर आपको अपनी बेसिक सी डिटेल वगैरह डालनी होगी, जैसा कि अपना नाम डालना होगा, अपने आधार कार्ड के डॉक्यूमेंट के नंबर डालने होंगे, वहाँ से आपको केवाईसी करनी होगी पेटीएम की मिनी केवाईसी। और अगर आपको मिनी केवाईसी से रिलेटेड पेज नहीं आ रहा है तो यहाँ पर आपको Paytm kyc का ऑप्शन आ रहा होगा नीचे, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने आ जाएगा चार्ट विद का चार्ट विद अस का ऑप्शन, तो आप चैट विद अस के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने पेटीएम का ये वाला चैट ऑप्शन खुल जाएगा। यहाँ पर आप देख लीजिए कि मुझे यहाँ पर सबसे पहले पेटीएम के अंदर केवाईसी करने के लिए तीन ऑप्शन आ रहे हैं। तो आपका यहाँ पर स्टेटस दिखाया जाएगा, जैसे कि मैं I want to complete my KYC का ऑप्शन पे क्लिक करूँगा। जैसे ही क्लिक करूँगा तो यहाँ पर मुझे यहाँ पर पेटीएम से रिलेटेड जो भी क्वेरी मेरी होगी वो यहाँ पर दिखाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं कि मुझे केवाईसी किस तरीके से करनी है, केवाईसी मैं किस तरीके से करूँ उसके बारे में यहाँ पर प्रॉपर जानकारी दी जा रही है। जैसे कि मैं यहाँ पर वीडियो केवाईसी के माध्यम से पेटीएम की मिनी केवाईसी करना चाहता हूँ या पेटीएम की केवाईसी दूसरे माध्यम से करना चाहता हूँ, तो वहाँ आप अपनी क्वेरी वहाँ पर सेलेक्ट कर दीजिएगा। जैसे ही आप सेलेक्ट करेंगे तो आपको इस तरीके से यहाँ पर ये पूरा का पूरा डिटेल दिखाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं कि आधार कार्ड के अंदर ओटीपी वगैरह लिंक होना चाहिए, पैन कार्ड के अंदर इस तरीके से आपकी यानी कि पैन कार्ड आपके पास होना चाहिए। इस तरीके से ये आपको इंस्ट्रक्शन देगा पेटीएम की केवाईसी करने के लिए। तो जैसा कि मैंने आपको दोनों ऑप्शन बता दिए हैं कि Paytm kyc करने के लिए आपको इन दोनों यानी कि दोनों ऑप्शनों के माध्यम से सबसे पहले तो आपको इस वाले से अपने स्टेटस चेक करना है और अपनी अगर अपनी डिटेल वगैरह डालने का ऑप्शन आपके पास आ रहा है तो डिटेल वगैरह डालें, और अगर नहीं आ रहा है तो पेटीएम की केवाईसी के ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पर अपनी बेसिक सी डिटेल वगैरह डाल के अपनी क्वेरी को सेलेक्ट करके केवाईसी वगैरह से रिलेटेड जानकारी ले ले। तो इस तरीके से केवाईसी कर लीजिएगा। जाते जाते वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा।